चलिए जी, गुड इवनिंग, शुभ संध्या, राधे राधे, जय श्री कृष्णा सभी साथियों को। बहुत बहुत स्वागत है साथियों एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform UP Sangam by MD classes पर बहुत बहुत स्वागत है साथियों। तो साथियों इस सेशन में हम जानेंगे कि आर ओ आर ओ री एग्जाम जो आपका दिसंबर में होना है, इस एग्जाम की तैयारी के लिए कौन सी वो तीन प्रमुख किताबें हैं जिन्हें पढ़कर बहुत आराम से आप इसकी प्रारंभिक परीक्षा को क्वालिफाई कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, होता क्या है कि बहुत सारी बुक्स हो जाती हैं, बहुत सारा कंटेंट हो जाता है, तो कई बार कंफ्यूजन बढ़ जाता है कि क्या पढ़ें और क्या छोड़ें, और इसमें कई बार इंपॉर्टेंट चीजें स्किप हो जाती हैं। तो इसको दूर करने के लिए आप समझें कि कौन सी वो तीन किताबें हैं। तो सबसे पहले हम जीएस की बात करें तो साथियों जीएस के लिए घटना चक्र की समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, अर्थात आर ओ आर ओ की जो घटना चक्र की डेडिकेटेड बुक है जीएस की, जिसमें आर ओ आर ओ के प्रारंभिक और मुख्य दोनों, दोनों ही परीक्षाओं के क्वेश्चन दे रखे हैं। इसके अलावा कुछ और भी इंपॉर्टेंट प्रश्न शामिल किए गए हैं, लेकिन इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन RO ARO के प्रीवियस ईयर के हैं। इसको पढ़ने से आपको यह अंदाजा लगेगा कि परीक्षा में जो प्रश्नों की प्रवृत्ति है, जो उसका लेवल है, जो पूछने का तरीका है और आंसर करने का तरीका है, वो क्या होना चाहिए और कैसी चीजें हैं, किस दिशा में आगे आप इसकी तैयारी को लेकर चलें। तो इसको जरूर पढ़ लीजिए और इसको पढ़ने के बाद, पहले इसको पढ़ें, इसको पढ़ने के बाद आप इस पर आए। जी हाँ, इस पर आए। और ये क्या है? ये है साथियों जीएस पॉइंटर। और आपको बता दें कि ये हम जो बुक लिस्ट आपको बता रहे हैं ये बिल्कुल बिगिनर के लिए नहीं है कि अभी-अभी आपने तैयारी शुरू करी है तो ये बुक लिस्ट फॉलो कर सकते हैं। ये उनके लिए है जिनकी तैयारी अब अपने मतलब सेकंड लेवल पे है या फिर ठीक-ठाक तैयारी है, अब अंतिम रूप से चीजों को है ना एक आकार देना है, एक रूप देना है और परीक्षा निकालना है। तो ये साथियों जो आपका जीएस पॉइंटर है घटना चक्र का, इस जीएस पॉइंटर में क्या दिया है, जैसे घटना चक्र की पूर्वावलोकन आपने सुना होगा, और पूर्वावलोकन history, polity, geography, economy, science सबकी अलग-अलग आती है और काफी मोटी-मोटी होती है, और उतना सारा पढ़ना कई बार लोगों को लगता है कि भाई कैसे करेंगे इसको, ठीक है। तो जीएस पॉइंटर को साथियों आप इसमें देखेंगे तो वही जो पूर्वावलोकन है उसी को पॉइंट वाइज इस बुक में दे दिया गया है सारे सब्जेक्ट को। तो इसको जरूर पढ़ें और जितनी बार न केवल पढ़ें बल्कि जितनी बार इसका रिवीजन कर सकें, क्योंकि इसमें वन लाइनर है तो ज्यादा से ज्यादा आपको याद करने के लिए इसको रिवाइज करना पड़ेगा, तो ज्यादा बेहतर रहेगा। टिक करते चलें कि कौन सा, मतलब जो याद है तो याद है, नहीं याद है तो उसको टिक करते चलें, हाईलाइट करते चलें कि हाँ भाई ये थोड़ा तगड़ा है, इसको हमें दोबारा रिवीजन पर आने पर इस पर फोकस करते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है। तो इसको ध्यान देना है। अब इसके बाद साथियों हम हिंदी की बात करें, ये तो जीएस की बात हो गई, अब हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में साथियों आप इन दोनों में से किसी भी एक किताब को फॉलो कर सकते हैं, जिसमें घटना चक्र का सामान्य हिंदी ले सकते हैं या फिर आदित्य पब्लिकेशन की सामान्य हिंदी ले सकते हैं। दोनों में से किसी को भी फॉलो करेंगे, लगभग एक तरह का ही, एक जैसा ही फायदा आपको मिलने वाला है। ठीक है, तो ये तीन किताबें हैं साथियों प्रमुख रूप से जिसको फॉलो करके बड़े आराम से आप प्रारंभिक परीक्षा को निकाल सकते हैं। इसके अलावा अगर करंट अफेयर्स आप किसी की क्लास से या कहीं मैगजीन वगैरह से, किसी मतलब पेपर से पढ़ के तैयार कर रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो आप इन दोनों में से किसी एक मैगजीन से आप अपना करंट अफेयर्स का नोट्स बनाएं। इसके लिए घटनासार या क्रॉनिकल, कुछ लोग दोनों ही पढ़ते हैं, लेकिन दोनों में से किसी एक को भी पढ़ा जा सकता है और इससे करंट अफेयर्स का नोट्स बनाकर आगे अपनी तैयारी को बढ़ाई जा सकती है। अब ये तो हमने आपको प्रमुख तीन किताबें बता दी साथियों, है ना। करंट अफेयर्स एडिशनल है कि अगर आप मैगजीन से पढ़ना चाहें, नहीं तो अगर आप किसी की क्लास से पढ़ रहे हैं तो कंटिन्यू रखें और नोट्स बनाएं। अब इसके अलावा क्या है, इसके अलावा आपने प्रॉपर तरीके से किसी न किसी के बैच से या अलग-अलग सब्जेक्ट को अलग-अलग बुक से पढ़कर कहीं ना कहीं नोट्स जरूर तैयार किया होगा, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिंदी, विभिन्न सब्जेक्ट का जो भी, तो जो भी नोट्स आपने बनाया है जहां से भी उसको पढ़िए, उससे रिवीजन करिए। वो आपका अपने हाथ से बना हुआ नोट्स है तो वो आपके लिए सोने पे सुहागे का काम करेगा, उसको जरूर करें। और अब अंतिम समय में जैसे ही मॉडल पेपर मार्केट में आते हैं या फिर किसी का मॉडल पेपर आप लगाना चाहते हैं तो उसको लगाएं और उससे मॉडल पेपर मतलब टेस्ट सीरीज, और उससे अपनी तैयारी को जांचें कि हाँ कैसी तैयारी है, किस हद तक की तैयारी है और कैसे टाइम मैनेजमेंट वगैरह हो रहा है। इसके लिए आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं डेली शाम को सात बजे और आठ बजे। शाम को सात बजे नियमित रूप से सामान्य अध्ययन और आठ बजे नियमित रूप से सामान्य हिंदी की क्लासेस बिल्कुल निःशुल्क इस चैनल पर चल रही हैं। तो इससे आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। बहुत सारे अच्छे कॉन्सेप्ट, नए प्रश्न, ठीक है, जो भाई एक तरह से बदलता हुआ पैटर्न है, जो नए कॉम्पिटिटिव युग का जो क्वेश्चंस है, नया पैटर्न, उसके आधार पर इसमें आपको क्लासेस देखने को मिलेंगी। तो नियमित रूप से जरूर जुड़ें और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। कोई क्वेरी हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में वो भी बता दीजिएगा। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।